Hello friends, welcome to Noah's Mum Kitchen. तो अगर आपको चिकन seekh kabab सच में अच्छे लगते हैं ना तो वीडियो को अभी लाइक कर दो और जितने लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और चिकन gravy रेगुलर वाली नहीं बनाएंगे, बल्कि आज चिकन seekh kabab की gravy बनाएंगे और बहुत ही यमी और टेस्टी होगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो यहाँ पे मैंने चिकन ले लिया, ये करीब एक किलो दो सौ ग्राम है। चिकन में फ़ैट ज़रूर डलवाइएगा हंड्रेड ग्राम के करीब। अब मैं डाल रही हूँ अदरक और लहसुन का पेस्ट एक एक चम्मच और हंग कर्ड बिना पानी वाला दही। अब नमक, कश्मीरी मिर्च का पाउडर, क्रश किया हुआ मिर्ची, क्रश किया हुआ धनिया, क्रश किया हुआ काली मिर्च, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और इसकी क्वांटिटी सब आपको स्क्रीन पर मिल जाएगी। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चॉप की हुई प्याज, एक प्याज है मीडियम साइज़ की। अब इसमें पुदीना और हरा धनिया डालेंगे करीब आधा कप के करीब और इसको बारीक काट लेंगे और इसमें मिक्स कर देंगे। सारी चीज़ों को बारीक ही काटिएगा तो मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से पिसेगा। और इसमें आधा लेमन डाला है और एक हरी मिर्च डाली है और मिर्च तीखा आप अपने मनपसंद से रख सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने प्याज ही मोटी-मोटी काट दी है, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि आप छोटा काटिएगा अगर आपके पास फूड प्रोसेसर नहीं है तो। फिर इन सारी चीज़ों को बोल में मिक्स कर लेंगे और अब एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे। जो भी मिक्सर ग्राइंडर आपके घर अच्छा चलता हो, जिसमें बिना पानी के पिस जाए, आप वाला इस्तेमाल कीजिएगा। तो फिर मैंने छोटे वाले में पीसा था, इसमें अच्छे से पिस जा रहा था। मैंने कई सारे बैचेस में इसे पीस लिया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच ब्रेड क्रम्स और यहाँ पे एक बड़ा चम्मच बेसन का डाला है मैंने यहाँ पे। अगर ब्रेड क्रम्स ना हो तो आप बेसन दो चम्मच कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे प्याज के बड़े-बड़े चंक्स रह गए, इसलिए मैंने कहा था कि छोटे-छोटे पीसेस कीजिएगा। अब इसको मैंने फ्रिज में रख दिया है एक घंटे के लिए और एक घंटे के बाद हम इसे बनाएंगे। तो फ्रिज में रखने से ये काफ़ी अच्छे से सेट हो जाएगा और जब हम इसका शेप देंगे तो ये अच्छे से होल्ड करेगा शेप को। यहाँ पर मैं दो तरह से kabab को शेप दे रही हूँ, आपको जो इजी लगे आप वैसे बनाइएगा। तो यहाँ पे मेरे पास स्क्यूअर्स नहीं थे, अ, सीख नहीं थी, तो मैंने पेंसिल का इस्तेमाल किया है और आप भी इसी तरह से बना सकते हो अगर आपके पास स्क्यूअर्स नहीं है तो। तो यहाँ पे देखिए पीछे से प्रेस करना है और इसे आगे की तरफ, अ, निकाल के बाहर रख देना है। तो ये सेकेंड मेथड है। हाथ पे पानी लगा लीजिएगा और इस तरह से इसकी एक बॉल बना लेंगे और बीच में ही इंसर्ट कर देंगे पेंसिल को और फिर थंब और मिडल फिंगर से हम इसको शेप दे देंगे। तो इस तरह से काफ़ी इजी हो जाएगा। अगर सीख नहीं भी है तो घर पे आराम से seekh kabab रेडी कर सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने ये सारे kabab बना लिए। अब मैं इसे फ्रोज़न करूँगी, यानी कि इसे फ्रिज में रख दूँगी जहाँ पे हम बर्फ़ जमाते हैं। तो पहले हम इसे अलग-अलग करके ट्रे में लगा लेंगे और इसे पाँच से छः घंटे के लिए इसी तरह से हम फ्रीज़ कर देंगे। और अगर आपके पास डब्बे हैं तो आप उसमें रख सकते हो। तो ये पाँच से छः घंटे मेरे हो गए थे फ्रीज़र में रखने से, रख करके अब मैं इसे डब्बों में रख दूँगी। तो ये अब आपस में एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। और जब आपको मन करे, आपको gravy बनानी है या फिर आपको kabab खाने हैं, आप तब बनाइए, निकालिए और इन्जॉय कीजिए। अब चलिए gravy बनाने की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्याज, काजू और टमाटर और एक लाल मिर्च ले लिए सूखी। इसे हम थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पे बॉईल हो गया है, ठंडा भी कर लेंगे कटोरी में निकाल करके, और इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट बनाएंगे जब ठंडा हो जाएगा। तो ये मैंने फ्रीज़ करके रखे थे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये मैं नेक्स्ट डे gravy बना रही हूँ और यहाँ पे सारे कबाब्स बिल्कुल फ्रेश हैं और बिल्कुल अच्छे से शेप में हैं। तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हो। तो ये टमाटर का सारा पेस्ट ठंडा हो गया है, इसे हम ग्राइंड कर लेंगे और इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर आप उस पेस्ट को ना एक बार छान ज़रूर लीजिएगा तो gravy और भी ज़्यादा अच्छी बनेगी। अब हम एक पैन को गर्म कर लेंगे और ऑयल भी जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और सारे kabab को हम फ्राई कर लेंगे तेल में। तो फ्लेम को लो ही रखिएगा, इससे kabab अच्छे से अंदर तक पक जाएंगे। तो चारों तरफ अलटते पलटते हम इसको अच्छे से गोल्डन कलर का सेक लेंगे। तो इसे हमें सेवेंटी टू एटी परसेंट ही हम इसे कुक करेंगे क्योंकि बाकी ये gravy में भी कुक होंगे। तो अब gravy बनाते हैं। एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, कढ़ाई या भगोना जो भी ले लीजिए, उसमें ऑयल डालेंगे और थोड़ा सा एक क्यूब मैंने बटर डाला है। अब बारीक कटी हुई प्याज को हम इसमें डालेंगे और उसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे प्याज को गोल्डन फ्राई नहीं करना है हमें, बस हम इसे सॉफ्ट करेंगे। और इसमें मैंने हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का एक बड़ा चम्मच पेस्ट डाला है मैंने। अब इसमें जाएगा दो मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ टमाटर, और टमाटर जल्दी गल जाए इसलिए हम इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे और नमक डालने से ये जल्दी पक जाएगा। अब कुछ इसमें स्पाइसेस जाएंगे, कश्मीरी लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मीट मसाला और कसूरी मेथी और क्रश किया हुआ काली मिर्च का पाउडर। और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे मसाले जले नहीं। और यहाँ पर हम इसको दो तीन मिनट के लिए फ्राई कर देंगे। फिर जो हमने पेस्ट बनाया था, पीस के रखा था टमाटर और सारी चीज़ों का, उसे भी डाल देंगे। अब अच्छे से हमें इस मसाले को फ्राई करना है लो फ्लेम पर, जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। मसाला अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और जितनी थिक gravy आपको चाहिए आप उतना पानी ऐड कीजिएगा। मैंने यहाँ पे टू एंड हाफ कप पानी ऐड किया था और जब पानी में उबाल आ जाएगा, अच्छे से पक जाएगी gravy, तब हम इसमें सारे seekh kabab जो हमने तैयार किए थे फ्राई करके हम उसे डाल देंगे। और इन seekh kabab को इस gravy के साथ हम करीब दस मिनट और पकाएंगे लो फ्लेम पर।
तो बीच बीच में हम इसे चला लेंगे, gravy नीचे तले में लगेगी नहीं और kabab की साइड भी चेंज हो जाएगी और अच्छे से पक जाएंगे। तो फाइनल टच हम देंगे गैस ऑफ करके हरा धनिया और क्रीम ऐड कर देंगे। और इसमें आपको और भी अच्छा फ्लेवर चाहिए तो आप इसमें स्मोकी फ्लेवर ज़रूर दीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लगेगा खाने में। तो आप भी बनाइए ये chicken seekh kabab gravy और इन्जॉय कीजिए। और वीडियो को अगर आपने लास्ट तक देखा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.